who has been the most search person जिसको Google किया गया है सबसे जादा इस साल 2021 का तो इसका अंसर बताइए और जल्दी से हम लोग थोड़ा कड़ेंगे क्योंकि 60 minutes है हमारे पास और question का number है 100 तोटल 100 questions है तो बताइए सबसे जादा Google किसको किया गया है इस साल guys थोड़ा जल्दी answer देंगे तो ये नीरा चोप्रा इसका answer हो जाएगा नीरा चोप्रा को 2021 में सबसे जादा बार Google किया गया है 56 ग्यान पीट पुरुसकार 2021 में अभी तो 57 भी आ गया है लेकिन 56 ग्यान पीट पुरुसकार किसको मिला है किसको सम्मानत किया गया है ग्यान पीट पुरुसकार से जितना लेट आप लुग जोइन कीजेगा उतना जादा question मिस होगा तो 8 बज़े का मतलब होता है 8 बज़े ठीक है Good morning Mamta Mahesh answer आया है Ankit Smasher समने सही answer दिया है question number 1 का answer समने सही दिया है और 2 का है निल्मानी पुखान और हमको लगते है कि आपको 57 भी याद हो गा ही ठीक है तो निल्मानी पुखान आपको याद है Very good next question है कि which country has become the number one food supplier for Arab country Arab nation में food देने में सबसे पहला स्थान कौन से country को प्राप्थ हुआ है Brazil, China, India या Japan question number 3 पाइं के साथ थोड़ा चलिए 8 बच के 2 मिनिट हुआ है तो आमनों question number 3 discuss कर रहे है है ना तो इसका answer है इंडिया Arab nation में जो सबसे ज़्यादा food supply हुआ है वो भारत ने food supply किया Arab nation को Indian President of World LPG Association कौन है LPG आप जानते है क्या होता है liquefied petroleum gas तो भारतिय प्रेसेडेंट है World LPG Association Shrikant Madhav Vyadhy ठीक है Shrikant Madhav Vyadhy इनका नाम है the first chief of defense staff जिनका नाम हुआ इनका नाम क्या है तो सबको पता है कि helicopter crash में first chief of defense staff का निधन हो गया है question number 4 हाँ very good यही strategy होना चाहिए जैसे कि exam में आप लोग करेंगे कि जो question नहीं आएगा उसको skip करेंगे तो यहाँ पे भी बिल्कुर उसी तरह से सोचिए कि exam का strategy अगर सही है तो अपने आपको एक number लीजे गलत है तो 0.25 marks काट लीजेगा ठीक है और नहीं attempt करें तो अपने आपको 0 marks दीजेगा हर 10 question के बाद हमको अपना score होताईगा 10 question के बाद हाँ ठीक है तो यह weapon rawat है weapon rawat जी का निधन हुआ है ठीक है इंक्लूडिंग Thailand and Myanmar आपका आजाएगा बिम्स्टेक सबसे लास में 2004 में भूटान और नेपाल ने जोइन किया था 1997 से बना हुआ है Bangkok declaration से बना है तो बिम्स्टेक में आप बताएं कि panics 21 का जो exercise है वो कहां पे हुआ है कि पूने में हुआ है क्यों bad morning हो गया see I am not able to talk today because बहुत सारे questions आज discuss करने last round revision है तो इसलिए आप लोग थोड़ा dumb-siff question answer ठीक है यह who has become the program she is a change maker for women who has launched this program तो अब इसका answer दे यह भी 2022 के लिए एक important part है क्योंकि 30 साल पुडा हुआ है इस संस्थान का तो आप बताएंगे she the change maker अच्छो good morning very good morning guys देखे 4 minute late आप लोग join कें और हम question number 7 पे हैं तो देख रहे हैं आप लोग देखें यह गलत answer आया है हम पहले बता चुके हैं कि 1992 में National Commission for Women बना और अभी 2022 में यह question पूछा जाएगा क्योंकि इसको 30 साल पूड़ा हो चुका है और इस बार का जो theme है वो है she is the change maker ठीक है तो she यानि की women इससे याद रखेगा की women National Commission for Women understood very good twin platform ठीक है international digital twin platform किसने launch किया है यह यह बताएंगे Genesis twin platform किसके द्वारा launch किया गया है yes hurry up guys last hundred questions which you have to revise before the exams उसके बाद जो भी marathon होगा वो GK का होगा क्योंकि आप जानने कि याज से भी current finance का weightage थोड़ा सा कम है तो हम लोग इसको थोड़ा last crisp form में कर रहे है ठीक है तो यह Amitabh Khanth है और आपको पता होना चाहिए कि Neeti I.O यह आप खुद से बताएंगे Neeti I.O जो है इसमें CEO कौन है और CEO के साथ एक और क्या होते है इसके जो CEO कौन है और Vice Chairman कौन है क्योंकि Chairman तो Prime Minister हो जाएंगे तो Vice Chairman और CEO का नाम आप लोग बताइएगा राजीव कुमार और Amitabh Khanth में कौन क्या है Ecoviren exercise एक Joint Military exercise है जो कि किस दो देश के बीच में हो रहा है Ecoviren भारत और भारत और किस कंट्री के बीच में Ecoviren हो रहा है Maldiv, Sri Lanka, Japan, Bangladesh तो इसका अंसर बताएँ आप लोग Amitabh Khanth है CEO अच्छा ठीक है और Rajeev कुमार कौन है तो यह Maldiv इसका अंसर है Which country has won Davis Cup Davis Cup 2021 किस देश ने जीता है Yes Very good Guys और session को एक बार आप लोग लाइक कर दीजे Till then I am waiting कि आप लोग session को like कर दे Amitabh Khanth से होएं ठीक है Davis Cup जो है रश्या ने जीता है तो 10 questions मैंने बता दिए अभी 90 questions बाकी है तो आप लोग जल्दी से अपने score बता दीजे Please कि आप लोग का score क्या है What is your score in 10 questions How many I've skipped How many I've done जिसका गलत होगा तो please point 1 4th number काटेगा ठीक है 0.25 marks काटेगा ठीक है 8 हाया है चैतन्य को रजत को 6.75 रशन को 4 6 में ठीक है Okay 6, 8, 10 में 10 भी आया आपको very good तो guys let's start for second round अच्छा है score अच्छा है इस बार Second round में आपको GRSE Garden Research Ship Builder and Engineers GRSE ठीक है GRSE जो है यह What is the name of the India's first survey vessel launched by GRSE तो GRSE ने यह खूल कता में basically तो इसने अपना एक survey vessel बनाया है यह कहां पर है इसका नाम कौन सा है इसका नाम है संध्यक ठीक है संध्यक जो है यह surveying करेगा post guard जैसे surveying करते हैं और यह GRSE ने बनाया है जो कि कहां पर है पोल्गादा में GRSE है COVID testing with a target of 25,000 test per day ठीक है तो random COVID testing शुरू किया गया था कहां पर शुरू किया गया था कि randomly यह 25,000 लोगों को हर दिन test करेंगे तो यह शुरू किया गया था उत्रा खंड में ठीक है देखे आठ मिनिट हुआ है हम लोगों कर्षिण नमर 12 पर तो जो लोग भी लेट आए है वो अब यहां से regular नहींगा ठीक है क्योंकि हम लोगों ने 12 कर्षिण डिसकास कर लिया अब MD and CEO of Ujjivan Bank Small Finance Bank यह कौन बने है Ujjivan Small Finance Bank के MD और CEO जो है वो कौन बन गये है यह इतरा देविस इनका नाम हम बता चुके आपको Current Affairs का सारा गॉस्टन जो है repeated questions है भारत की first women psychiatrist जिनका अभी-अभी निधन हुआ है उनका नाम क्या है first women psychiatrist जिनका निधन हुआ है इनका नाम क्या है everyone yes जल्दी से आंसर बताना होता है इनका नाम है शारदा मैनन यह psychiatrist थी मनोचिकित सकती Creative Entrepreneur Award Asia's Most Creative तो यानि कि पूरे एशिया में सबसे creative यह है Entrepreneur यानि कि जिनों ने कुछ भी चीज खुद से शुरू किया उद्धियमी जिनको कहते है यह पुरुसकार किसको मिला है यह मिला है विवेक पॉल जी को यह विवेक पॉल बढ़िया Question number 16 ज्यादा fast नहीं जा रहा है न आप लोग थोड़ा ज्यादा जल्दी आंसर दीजे Yes Question number 16 is in front of you Adama Adama Barrow यह राष्ट्रपती बने है Second Term किस देश के राष्ट्रपती बने है Sudan, Gambia, Argentina या none of these एक बार भी नाम सुने होंगे पहले तो आप लोग उसको recall कर लीजेगा Don't worry Hmm Again Yes, I'm going slow ठीक है थोड़ा साब रोज आ रहे है ताकि आप लोग answer दे And I'm seeing your answer एक लास अभी तक start क्यों नहीं हो Hmm तो इनका answer है Gambia ठीक है Gambia Good, very good चलें तो question number 17 Question number 17 है कि Nobel laureate Yang San Suu Kui कि इनको jail भेजा गया था अब आप बताएं कि ये किस देश की है Yang San Suu Kui ये भी काफी news में रही है Yang San Suu Kui तो इनको jail भेजा गया था चार साथ के लिए Nobel प्रुसकार भे मिल चुका है और ये जो है Man Marky है ठीक है Man Marky है Yang San Suu Kui Next question है Sarko Sarko क्या है कि which country has approved a suicide machine जिसको suicide करना है वो इस मशीन का उप्योग कर सकता है Sarko इसका नाम है आप बताएं कि Sarko जो है ये किस देश ने इसको बनाया है China बता रहे हैं आप लोग Sarko सुनके ठीक है तो ये आचरी स्विजलेंड का है China का नहीं है Sarko स्विजलेंड सार को स्विजलेंड का है ये Next question Yes Next question जो है उसका answer आप लोग दीजें कि which Indian origin person has been selected by NASA for moon and mars mission तो NASA ने किसको select किया है move on mars mission के लिए NASA ने अभी अभी Anil Menon को select किया है Clear? Yes Good, very good Next question Unix के brand ambassador कौन बन गए है तो Jaspreet Bumra जो है वो Unix के brand ambassador बन चुके है India-US Joint Military Exercise Exercise युध अभ्यास हो रहा है ये कहां पढ़ हो रहा है? Organize कहां पढ़ हो रहा है? युध अभ्यास तो ये जो है ये Alaska में organized हो रहा है? एक बार यहां होता है एक बार वहां होता है World's youngest player to score an ODI century ODI में 100 run मारने वाले भारत मलब दुनिया के youngest player जो है वो कौन बन गए है ये बताएं आप लोग comment section में तो ये Ami Hunter ये Ireland की है ये women है और youngest player है जो की century बनाई है ODI में ठीक? Next question Question number 23 Yes, guys, very good Answer दीजे Which Indian footballer has broken Brazilian legend Pele's international goal record? तो Pele का record टूट चुका है और ये किस player ने, किस footballer ने इसका record, इनका record तोड़ा है Pele जो आप ब्राजील के हैं आपको पता ही है Black Pearl के नाम सब लोग जानते हैं Pele को तो ये है Sunil Chhetri हाँ, बिल्कुल, Sunil Chhetri इन्होंने Pele का record तोड़ दिया है Question number 24 CEO of Pradhan Mantri Fasal Bhima Yojna Fasal Bhima Yojna क्या है? Pradhan Mantri Fasal Bhima Yojna और इसके CEO कौन बने है? तो ये जो है Ritesh Chahan है, जो की Fasal Bhima Yojna के CEO है ठीक है? Yes फिल, C.K. Pralad Award, ठीक है? For Global Business Stability Leadership, Ford Year 2021 ये कौन? किसको मिला है? तो ये एवार्ड मिला है किसको? अभी आप लोग थोड़ा सा गरत दे रहे हैं, कोई बात नहीं Satya Nadella को मिला है C.K. Pralad Award, ठीक है? Question number 26 PM Wani, PM Wani Project क्या है PM Wani Project और कहां पर स्टार्ट हुआ है? Question number 26 हम लोग 15 मिरेट पर 26 कर चुके हैं, ठीक है? Speed अच्छा जा रहा है आप लोग भी थोड़ा speed maintain करके रखें जाद से जादा थोड़ा like कर दें, share कर दें ताकि सबको पता चल जाए कि हम लोग यहाँ पर last round revision कर दें और कितने सारे important questions को discuss कर दें है ना? So, let's start Yes, everyone, answer आ रहा है, ठीक है PM Vani project जो है अंद्रप्रदेश में है ठीक है, अंद्रप्रदेश में मेरा घर, मेरा नाम योजना मेरा घर, मेरा नाम योजना जो है, यह कहां परड़ है? मेरा घर, मेरा नाम यह है आपका पंजाब में ठीक है, मेरा घर, मेरा नाम World's largest bitcoin mining center यह कहां पर बना है, largest bitcoin mining center यानि कि यहां पर bitcoin बनाए जाएगा तो यह है USA, ठीक है? क्या हुआ, कुछ नहीं हुआ, बस actually questions बहुत सारे है न, तो आज हम लोग तोड़ा जाना पढ़ रहे मैं starting से current effect की class कहां से मिलेगी सबसे start हुआ यह जो है न, 5th class है आज तो यह total 5 classes मैंने किये है current effect के, जो कि आपके F-Cat और जो भी exam अभी आएगा इस साल, अभी जो एक-दो महिने में जितने exams होंगे, सबके लिए बहुत important है, 5 questions तो इसी channel पे, अगर आप subscribe कर लेते हैं, तो आपको इसी channel के playlist में सारे current effect के classes मिल जाएंगे, ठीक है फिर next question आप देखें कि India's rank in Global Hunger Index GHI, 2021 में 3 में होता है, subscribe, subscribe का इसा नहीं लगता है हाँ, तो इंडिया का rank है 101 ठीक है, Global Hunger Index में भारत का rank क्या है 101 है नहीं, actually I'm seeing कि एक और जो class होता है वो अभी start नहीं बहुत so that I'm checking, yes new student, जो भी new student है वो please subscribe कर ले channel को और like भी कर दिजे session को yes 101 है पर आदरे के कौन सा company है चुकि top किया है World's Best Employer by Forbes तो यह जो है, सबसे अच्छे तरीके से लोगों को employ करता है यह company और यह company जो है, इसका नाम है Samsung, Forbes magazine द्वारा Samsung को यह award मिला है India's first Indian to be appointed as a chairman of World Steel Association World Steel Association के chairman कौन बन गया है first Indian है जिनको बनाया गया है जिनको बनाया गया है यह कौन बने है जल्दी बताए yes तो यह जो है इनका नाम है सज्जन जिन्दल ठीक है सज्जन जिन्दल जो है पहले भारती है जो की World Steel Association के chairman बने है National Conference for Zoo Investor and Veterinarians has been organized in तो जू में जो इन्वेस्ट करेंगे और जो वेटनरी में वेटनरी आप रहते हैं ना कि डॉक्टर होते हैं अनमल्स के तो उनके लिए organization यह बना है National Conference हुआ है भारत का फर्स्ट अटल Community Innovation Center ACIC यह किस city में launch हुआ है हाँ बिल्कुल PDF मिल जाए अगरोपन तेक है ACIC यह अटल Community Innovation Center जैपूर का है Miss Earth India 2021 का crown किसको मिला है मैं अभी एक क्लास चालू नहीं I know that I am telling but they are not listening अब लोग एक सेकेंड वेट करिये तो हम एक एक there is some technical issue I am calling तब तक आप लोग question का answer देते रहे इसका अब लोग एक सेकेंड वेट करिये तो हम एक answer जो है यह हो जाएगा रश्मी माधूरी रश्मी माधूरी जो है इनको award मिला है फिर आप देख सकते हैं which state government announced that it will set up in schools तो यह जो है यह उत्तर प्रदेश है yes है तो बजिय cricket तो है माद है hele अरोग्य वातिका पर था तो अरोग्य वातिका जो है ये कहां पर बना है तो आप जानते हैं कि अरोग्य वातिका जो है ये बना हुआ है आपका उत्तर प्रदेश में है ना और फिर उसके बाद का जो question था वो ये था कि Akash Air ये has approved to operate in India is backed by which businessman तो ये जो Akash Air है ये आपका लाकेश जुन जुन वाला जी इसको शुरू करेंगे ठीक है who has been appointed who has been appointed by Indus in bank as the new finance officer exam में क्यों जाना होगा तहां जाना होगा कौन सा exam है तो ये गोविन जैन है ठीक है गोविन जैन जो है वो चीफ फिनानस ओफिसर बने है IPL team जो की Vivo Indian Premium League जीता finals के कौन से IPL team ने इस बार Vivo Indian Premium League जीता है हाँ मुझे पता है कि वहाँ पर कुछ प्रॉब्लम होड़ा है कोई बात नहीं हों प्रगाश I'm just checking तो ये चन्नाई Super Kings है चन्नाई Super Kings है फिर who has become the world's first player to captain in 300 T20 matches कोई बात नहीं आपको अब 11 से कोई प्रॉब्लम नहीं होगा because I'll take class from board only तो board से ही होगा class जो 11 से शुरू होगा तो उसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा बलकुल तो ये देखें ये महेंद्र सिंग धोनी है जो की world's first player जो की T20 में to captain in 300 T20 matches ठीक है पर next आप देख सकते है प्रदीप कुमार पांजा इनको बनाया गया है new chairman किस bank का ये बताएं जल्दी से yes my answer is very good तो प्रदीप कुमार पांजा जो है इनको बनाया गया बताएं जल्दी से कहा का chairman इनको बनाया गया है ये है करनाटिका bank करनाटिका bank के इनको chairman बनाया गया है clear question number 41 हाँ बिल्कुल 100 questions करवाना है तभी आप देख रहे कि मेरा कोश़ची है कि सारे 8 बजे तक हम लोग 50 questions कर ले क्योंकि 100 questions करवाने है first Indian origin person to work for Tesla तो आप लोग सुने होंगे news बेलान मस्त ने भी कहा था कि ये पहला employee है और first Indian थे वो पहला employee जो कि Tesla के लिए काम किये ये अशोक इल्लू स्वामी है जिनको पहला first person to be appointed who has taken over the chairmanship of G7 to host the summit in 2022 तो आप बताएं G7 में जो गदेश है उसमें chairman की meeting के लिए इस बार कौन अध्यक्ष है chairman कौन ये chairman है Germany ठीक है जर्मनी जो है इसका chairman है Sal who has been appointed as the member of England's top royal order order of greater तो अब इनके आगे जो है सड की उपाधी लग जाएगी और ये हम बता चुके है आपको यहां के former prime minister भी रा चुके है और ये है Tony Blair Heartfulness Yoga International Yoga Academy in Hyderabad बना है तो योगा जो लोग दिल के मरीज है उनके लिए ये ऐसे योगा करने का एक जगा बना है तो ये हैदराबाद में बनाया गया है किसने इसको inaugurate किया है तो ये है सरवन्दा सुनोवाल जी ने इसको inaugurate किया है तेर है आप लोग session पो like कर दीजे और share करें क्योंकि आज ये last round revision है जो भी आपके friends है जितने भी जिसको भी जानते हो जो prepare कर ड़े है उनको current affairs का काम है जबरात तो हर किसी कोई है तो आप लोग उन तक ये class पहुँचा दीजे क्योंकि ये last round revision है 100 most important questions भारत में state and UT to set जो की इंडिया's first water taxi service चलाएगा ये कौन सा state या UT है ये बताएं आप लोग comment section में water taxi ये महराश्रा में चलेगा ठीक है water taxi in महराश्रा child marriage free गंजम district बन गया है गंजम district किस state में है यहाँ पर child marriage नहीं बनेगा हिंदी में भी तो बताएं हिंदी में लिखा हुआ है न देखे किस राज्य में गंजम जले को बाल विवार मुक्त गोशित किया गया है तो ये ODISA है सायोग्त राष्ट आतंगवाद विरोधी समीती के अध्यक्ष कौन बने है फोटो जॉर्नलिजम में राणनाथ गोईन का पुरुसकार जीतने वाले कौन व्यक्ती हैं तो जो लोग फोटो खीसते हैं जो जॉर्नलिस्ट होते हैं तो उसमें राणनाथ गोईन का एवार्ट इसको मिला है ये मिला है जशान ए लतीफ को जो स्टूडेंट अभी जॉर्न के हैं अभी आप क्लास देख लीजए लेकिन क्लास के बाद आप पीछे का 48 questions देख लीजएगा फर्स्ट इंडिजीमियस किट फर टेस्टिंग ओमी क्रॉन वेरियंट वाज अप्रूवड वाज अप्रूवड अब का comment देख लाए फिर आप बताएं कि PM मोधी जी ने महराजा वीर विक्रम सिंग हवाई अड़े पर नए टर्मिनल का उद्गहटन किया है ये महराजा वीर विक्रम सिंग जो हवाई अड़ा है ये कहां पढ़ है ये है तिरुपुडा में ठीक है तिरुपुडा का यापिटल है अगरतला अचा आप लिख रहे हैं ओके आप लोग जो जो फैन हाँ सो नेक्स वेस्टन आप देखें वेस्टन नमबर फिफ्टीवन रेड़ी, स्टेड़ी, गो अचा आप लोग तब तक बतासे हैं कि आपको 50 questions में कितने score कितना marks आया अप्रोक्स जो total 50 questions हुए है उसमें किसको कितना आया है अभी तक हो गई है class दूसरी side चेक कर दिया हमने 50 में किसको कितना score आया है 38 minute में हम लोगों ने 50 questions बनाये है तो बाखी 50 बन सकते हैं आप बताएं कि score कितना हुआ है चैतन्य को 44 आया है 50 में very good very good excellent जो भी जितने भी questions आपने बनाये है उतना ऐसे करके बता दिजे 44 divided by 50 30 आया है अमन को 36 आया है मनीश 36 50 में okay 36 आया है 50 में कपिल को 38.75 आया है लजट को 30 अंजू 45 अफ़तार सिंग 34 अंकित 50 में okay very good अच्छा score है तो अब हम लोग फिर से continue करते हैं इस बार फिर से आप अपना check कर लिजेगा अब count कीजेगा जो ये next 50 questions है न जिसमें हम बीच में पूछेंगे 25 questions के बीच में कि कितना है count कीजेगा सही आएगा तो एक marks गलत आएगा तो 0.25 ठीक है minus काट लिजेगा और skip करेंगे तो 0 41 अलोग को आया है ठीक है very good 38 अमित को आया है 40 महेश 37 अकाश अन्जू 30 अलोग 42 बहुत सारे लोग अभी start किये हैं रोशन पूरी 20 चले तो फिर से आप स्राट करते हैं आप लोग score कर लीजेगा आपना how many members country of international solar alliance are included in Antigua and Barbuda तो यह Caribbean islands है हाँ मनीश अपने आपको बोले की जरा है ठीक है मनीश के कितने है माम मनीश मनीश जो है माम मनीश नहीं मनीशा अच्छा मनीश नहीं मनीशा मनीश को zero है और एक मनीशा भी है मनीशा शर्मा है और मनीश कुमार है तो देखें यहां पर पूछा जा रहा है कि international solar alliance आप जानते हैं इसका headquarter कहा है गुरू ग्राम में है ना तो गुरू ग्राम में जो इसका headquarter आप से यह पूछ हो जा रहा है कि international solar alliance में कितने वे member हैं यह लोग तो यह 102 member बन गया है Antiguan Barbuda ठीक है Antiguan Barbuda next question इंडिया's first unique rock museum इसको कहां बनाया गया है गाइस भारत का पहला unique rock museum कहां बनाया गया है यह बनाया गया है Hyderabad में किस ने बनाया है Guinness World Record first Guinness World Record in numerology who has achieved this Guinness World Record यह question पूछा रहा सकते है बहुत common था तो यह GC Chaudhary है GC Chaudhary यह GC Chaudhary जी ने World Record बनाया है फिर्स Shafali Verma has been appointed as the brand endorser Shafali Verma जो है यह brand endorser बनी है किस bank की brand endorser बने है यह बताएं जल्दी से आप लो Yes Bank of Baroda ठीक है Bank of Baroda की यह brand ambassador बने चुकी एंडॉसर बन गई है Which UT Which Union Territory has been selected to host National Youth Festival तो कौन सा Union Territory है जो कि National Youth Festival को celebrate करने के लिए चूज किया गया Modi जी ने खुद इसको चूज किया है Pudu Chinese का नाम है पुदू चेडी इसका नाम है आपको पता होना चाहिए Pudu चेडी जो है इसमें Mahe है Yemen है है ना Pudu चेडी है कारेकल है तो ओ कौन सा किस जगा में एक आंधर प्रदेश में एक तमिल नाटु में एक केरला में खुद पुदू चेडी ही है तो ये पता होना चेडी कि कहां पे कौन सा है यंग्यस बॉलर तो टेक 400 T20 विकेट्स तो ये T20 विकेट्स यंग्यस बॉलर जो है इनका नाम है रशिद खान रशिद खान बने हैं ये मैंस फ्रेंचाइसी फर्स्ट विमें कोच इन मैंस फ्रेंचाइसी क्रिकेट्स तो ये मैं में फर्स्ट विमें कोच बन गई है इनका नाम क्या है देखे लास्ट मोमेंट का प्रिपरेशन ऐसे ही होता है थोड़ा जल्दी पढ़गाता है उसका टेंशन आप लो मत लीचे लास्ट मोमेंट है तो इसलिए इसको थजल्दी पढ़गा पुड़ुचेडी में पुड़ुचेडी है सही बात है तो ये है सारा टेलर सारा टेलर जो है ये फर्स्ट विमें कोच है इन मैं फ्रेंचाइसे क्रिकेट येस फिर आपसे पूछा जा रहा है फर्स्ट एवर ब्रैंड अम्बैज़र ऑफ बंधन बैंक बंधन बैंक के ब्रैंड अम्बैज़र कौन है आप लोग टोनी ककड़ का गाने सुनते हैं क्या तो ये रेके जूबीन गर्ग हैं जूबीन गर्ग जो है ये बंधन बैंक के फर्स्ट एवर ब्रैंड अम्बैज़र बने है येस बढ़ी गुड चटोनी पकड़ गया रहे सुनते हैं आपको बढ़ी या तो वो अमंग दे फॉलोईग है तो ये टोग ग्लोबल एप्रूबल राइटिंग तो यहां पर नरेंद्र मोदी जी जो है ग्लोबल एप्रूबल रेटिंग में टॉप किया है तो इसको मेजर एरपोर्ट का अब अब सम्मान दिया गया है कौन सा ये है तो यह है तो यह है श्रीनगर एरपोट, ठीक है? श्रीनगर एरपोट, विच श्रीनगर एरपोट, विच ने विच आप बिकाम इलेट है? विच श्रीनगर एरपोट, विच श्रीनगर एरपोट, विच ने विच ने विच आप बिकाम इलेट है? पंप लगेगा, अडर विच श्रीनगर एरपोट, विच ने विच श्रीनगर एरपोट, विच ने विच ने विच आप बिकाम इलेट है? Next question, question number 63, about speed we are going with, question number 63 है की, who has been appointed as the acting president of Olympic Council for Asia? तो Asia के लिए acting president कौन बने है? ये बने है, रंधीर सिंग, ठीक है? Acting President, Olympic Council for Asia. PM Modi ji ने राजा महेंद्र प्रताप सिंग, राजे विच्व विध्याले की अधार शिला कहां रखी है? प्रधान्वंत्री has led the foundation of stone of Raja Mahindra Pratap Singh University. तहां पर ये युनिवर्सिटी बना है, ये युनिवर्सिटी बना है उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में बना है. फिक्शन 2021 में, महिला प्रुसकार जीतने वाले, किसने जीता है, ये बताएं आप लो कमेंट सेक्शन में, कि Suzanne Clark है, ठीक है, Suzanne Clark जो है, ये फिक्शन में लिखती है, फिक्शन आप समस्ते हैं, जो की हो नहीं सकता है, और ऐसा किताब लिखे हैं कोई, तो उसके लिए प्रुस हैं, जिन्होंने सबसे जादा गोल मारने का डिकॉर्ड बनाया है, Guinness World Record में, International Football Mail, तो ये क्या हो जाएगा इसका आंसर, इसका आंसर हो जाएगा, Christiano Ronaldo, CR7, जिनका अभी कौन सा टीम है, वापस से Manchester United के लिए खेल रहे हैं, शुरुआद भी वही से किये थे, फिर Real Madrid में गया, फिर Juventus में गया, फिर से Manchester United में हैं, कौन सा कंट्री है, कौन सा देश है, दुनिया में, पहला देश जिसने बनाया है, जिसके लिए सभी नए घर में EV Charger की आविशकता है, यानि कि Electrical Vehicle जो है, वो वहाँ पे रह सकते हैं, क्योंकि सब घर में उससे चार्ज होने का विवस् भारत का First Tag Based Metro Parking Facility कहां पे लाँच हुआ है, फास्टाइग आप समझते हैं, फास्टाइग अपने आप उसमें से, जैसे पार्किंग में 10 रुपय लग रहा है, तो वो ऐसे उपर में स्कैनर रहता है, तो वो आपने आप उससे 10 रुपय कट जाएगा, उसके लिए ड्राइ जो टोल के लिए पैसा दिया जाता है, तो ये न्यू दिल्ली है, ब्रह्मानंद पुरुसकार, स्वामी ब्रह्मानंद पुरुसकार से किसको सम्मानित किया गया है, question number 69, जो student अभी जोइन किये हैं, वो लोग please class के बाद बागी जो 70 questions जिसकास हो चुके हैं, उसको देख ली peaceful mission exercise, ये एक exercise है जो की news में था, इसका नाम है peaceful mission, शान्ती फून mission, तो ये exercise भारत, बहुत कौन सा देश होस्ट कर रहा है, तो रश्या इसको होस्ट कर रहा है, ठीक है, peaceful mission, 71, phino payment bank, phino payment bank as its first ever brand ambassador, who has been robed in by phino payment bank, तो इसके brand ambassador कौन बन गया है, इस bank के, ये बने है, पंकच स्रिपार्धी, कालीन भाईया, मिर्जापूर, first, 61st software technology park center has been inaugurated, तो अब बताएंगे कि भारत में 61st, यानि कि 60 पहले से है, और software technology park, केंद्र का उद्धातन किया गया है, कहां पर तो नागा लैंड में किया गया है, यानि कि यहां पर भी अब IT company और ये सब चीज़े शुरू होँगी, winner of big boss OTT, पहली बार OTT पर हुआ, तो हम सोचे कि यह question भी पूछ लिया जाए, कि इसकी जो winner है, इनका क्या नाम है, अगर आप लोगो थोड़ा बहुत भी idea होगा, तो इनकी winner का जो नाम है, यह है दिव्या अगरवाल, ठीक है, दिव्या अगरवाल, world's longest expressway in India is said to be in which national highway, तो देश का, देश का नहीं, दुनिया का सबसे बड़ा expressway, यह बनेगा, किस national highway पर बनेगा, यह बताएं, आप लोग जल्ली से comment section में, देखते हैं लेकिन पता होना चाहिए, ठीक है, हाँ, तो यह दिल्ली मुंबई है, दिल्ली मुंबई, यह जब से सिधार शुकला वाला case हो है ना, तब से big boss भी थोड़ा सा यह हो गया है, न्यूज में बहुत रहा है, फिर आप देखें, इंडिया's first indigenous cruise liner, यह कहां पर बना आया है, launch किसने किया है, हाँ, जितने लोग session को देख रहे हैं, उतने लोग session को like भी कर देंगे, तो यह IRCTC है, IRCTC है, who has become the youngest baller to take 400 T20 wickets, youngest baller जो की, जिसने 400 T20 wickets लिये हैं, यह बताएं, आप लोग जंदी से comment section में, तो अभी-अभी हम लोगोंने discuss किया इसको, यह खान है, ठीक है, 400 T20 wickets लिये है, राशिद खान है, first women coach in men franchisee, यह बताएं, कुछ questions repeat डाले गएं, ताकि आप लोग फिर से revise कर ले, तो अभी तो पता ही आप सबको, कि यह सारा tailor है, बंदन bank के जो brand ambassador बने हैं, उनका नाम क्या है, बंदन bank के brand ambassador का नाम है, जुबीन गड़, हा global approval rating में, किसको top stand मिला है, who among the following is top in global approval rating, तो यह है, Narendra Modi ji, major airport का खिताब किसको मिला है, major airport is Shrinagar, ठीक है, फिर आप से पूछा जारा है, यह देखे, who will chair the technology innovation group, technology innovation group on 6G, 4G हो गया, 5G हो गया, अब 6G में, department of telecom में, किसको बनाया गया है, अध्यक्ष, तो यह है, K. Raja Raman, ठीक है, K. Raja Raman, जो है, इनको अध्यक्ष बनाया गया है, इस, कौन सा country है, जो कि judge, मलब, which country is judge, Hilly Calsworth, has been elected as the, to the international court of justice, तो international court of justice में, Hilly Calsworth को judge बनाया गया है, यह Australia की judge है, ठीक है, Starlink in India, Starlink in India, यह कौन सा देश है, who established satellite broadband, broad brand branch, Starlink India, तो यह है, SpaceX, ठीक है, SpaceX ने यह इसको शुरू किया, recently ADB, ठीक है, Asian Development Bank ने अप्रूफ किया है, dollar 61 million, US dollar 61 million का loan, किसको develop करने के लिए, कहाँ पे development करने के लिए, इस loan को, तो यह अगर तल्ला में development करने के लिए, इसको लिया गया है, Palsa Bank है, जिसने launch किया है, which has launched the first video life certificate, service for pensioner, तो यहाँ पर क्या करा जाएगा, कि जिनको pension चाहिए, वो सीधे video call से, ठीक है, video life certificate देंगे, और उनको office आने की जरुरत नहीं पड़ेगी, तो यह आप बताएं, यह जो है, यह कौन से bank का है, यह है State Bank of India, Yes, जादा speed जा रहे है क्या, कितने marks आएं आप लोगों को, 35 questions हो गये हैं, तो total अभी तक 85 questions किया हैं हम लोगों ने, पचास और फिट 35, तो यह 85 में कितने marks आएं आप लोगों को, 15 questions और बाकी है, क्योंकि यह जो 15 questions है, वो अभी recent current affairs है, तो इसलिए उसको थोड़ा रुख के करते हम लोग, तब तक आप बताएं, 85 में कितने marks आएं हम, सबके, Yes, let me know your scores, Only 3 wrong, पाल, very good, excellent, 28.7535 में, तो बाकी टोटल 85 में कितना आएं हैं, 85 में कितना आएं हैं, पाल ने 5 skip किया है, इस 25 में अमरत धिलन को आएं हैं, सुला, भार्ती को आएं हैं, 25 कोई कम करता नहीं है, 56 आएं हैं, अंकित पाल जी को, 35 में 15 आएं हैं, राजू को, आलोग को 69, मनीशा शर्मा को 30.25, शमा को 0, क्यों क्या हो गया शमा, 85 में अफ्तार सिंग को 77 आएं हैं, 4 skip किया है, 25 marks आएं हैं, भार्ती को, 78 आएं हैं, 85 में अमित को 25, 35 में अयूशी को, आकाश को 68, अंजू 50, दिनेश, 25, 66, गेडी पांटे, कपिल को आएं हैं, 63, 69, 55 में, 66 कैसे आ रहा है, ठीक है, ठीक है, तो सब ने अपना स्कोर बता लिया है, तो कैसा लग रहा है अप लोग को, ये जो इनिशेटिव था, कैसा स्कोर आया, क्या आप कुछ फाइदा हुआ, ये 85 केशन ये नए वाले करेंड अफैसा, तो ये चाइना है, ठीक है, वाइस चांसलर आफ जे,